Hi, question says find the ratio of 81 to 108. तो Ratio के लिए हम हमेशा उसे कैसे लिखते हैं, फ्रैक्शन में। सो 81 बाय 108 का Ratio हमें चाहिए, तो इसका Ratio सिंप्लीफाई करना है। सिंप्लीफाई करना मतलब इनके जो भी मल्टीपल्स हो उसे लिखो। तो मल्टीपल्स लिखने के लिए हम या तो फैक्टराइज कर सकते हैं इसे। फैक्टराइज कैसे करते हैं, जैसे 81 है तो 81 को मैं किससे डिवाइड कर सकता हूं, सबसे पहले 2 से कर सकता हूं, नहीं 3 से कर सकता हूं, तो 3 2 जा 6 और 2 रिमाइंडर तो 21, तो 21 यानी 7 जा, करेक्ट। उसी तरह फिर मैं वापस कौन से नंबर से कर सकता हूं, 27 को 3 9 जा। सिमिलरली एक और बार 3 को किस, 9 को किससे कर सकता हूं मैं, 3 से, 3 3 जा, और वही चीज वापस एक बार यानी 3 1 जा। तो यहां से क्या पता लग रहा है हमें, ये पता लग रहा है कि 81 को 3 इंटू 3 इंटू 3 इंटू 3 कितनी बार लिख सकते हो, 4 टाइम्स, और डिवाइडेड बाय नीचे जो नंबर है 108 उसे क्या करे, तो उसे भी इस तरह से चेक करे ताकि हम रिड्यूस्ड फ्रैक्शन निकाल पाए। तो 108 को तो पहले 2 से डिवाइड करें, तो 2 से डिवाइड करने पे ये देगा 54। फिर 54 को अगर वापस से 2 से डिवाइड किया, क्योंकि ये इवन नंबर है तो हम 2 से डिवाइड कर सकते हैं, तो 2 से करने पे ये देगा 27। अब 27 के लिए you can divide it by 3, 3 9 जा, और वापस से जब डिवाइड करेंगे तो 3 3 जा, और लास्ट में अब 3 3 यानी इसे हम लिख सकते हैं 2 इंटू 2 इंटू 3 कितनी बार, 3 बार। अब क्या ऑब्जर्व करना चाहिए, ऊपर नीचे जो कॉमन है वो कैंसिल हो जाएंगे। क्या कॉमन है, तो 3 टाइम्स 3, तो एक यहां से कैंसिल, एक यहां से, एक यहां से, एक यहां से, 3 1 जा, 3 1 जा, तो ऊपर बचा 3, नीचे बचा 2 into 2, that means your ratio is 3 by 4, और you can write it as 3 ratio 4. All right, so this is your required ratio. Thank you.